साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल haat kalika properties में। और आज हम घूम रहे हैं आपका इस haldwani शहर के अंदर। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये haldwani शहर का नज़ारा है। लोकेशन है हमारी भोटिया पड़ाव। सुंदर नज़ारा होने के साथ साथ ये बताना चाहूँगा कि जब भी आप nainital को जाओगे तो इसके आसपास क्या ऐसा कुछ खास है जहाँ आप कुछ टाइम अपना यहाँ भी बिता सकते हो। तो देखिए, बताना चाहूँगा कि आपके लेफ्ट हैंड साइड पे जो भी देखोगे आप, यहाँ आपको बड़े-बड़े शोरूम्स मिलेंगे। जैसे सामने आप देख रहे हो यहाँ पर रिलायंस ट्रेंड की बिल्डिंग है और इसी साथ में यहाँ पर है आपका बीरशिवा स्कूल, जहाँ से मेरी स्कूलिंग हुई थी टेन प्लस टू की। मैंने यहीं से अपनी क्वालिफिकेशन पूरी करी थी। साथ में आपके राइट हैंड साइड पे आपको हरे भरे पेड़ मिलेंगे। और अगर हम आगे बढ़ते रहते हैं तो आप देखोगे इधर पे बहुत सारे अच्छे अच्छे शोरूम्स हैं। जैसा मैं आपको दिखाता हूँ, पहला ये रहा आपका वुडन का शोरूम है और आप पर आपका होटल प्राइड भी है। सामने आप देखोगे तो ये है आपका देवाशीष होटल। भूलिएगा मत कि ये खाली यहीं आया था और यहाँ उसकी पिटाई भी हुई थी haldwani में उस टाइम पे। और थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्या कि इधर पे आपके लेफ्ट हैंड साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड पे अच्छे अच्छे शोरूम्स हैं। स्केचर्स है, फॉर एवर ट्वेंटी वन है, वैन हुसैन है, बहुत सारे अच्छे अच्छे शोरूम्स हैं यहाँ पर। और इसी के राइट हैंड साइड पे ये है आपका जजी कोर्ट, शासनिक न्यायालय इसे कहते हैं हिंदी में। आप देखिए सामने देखिए, आप मैं आपको दिखाता हूँ राइट हैंड साइड पे यहाँ पर पीटर इंग्लैंड है, जेवर है, रिलायंस डिजिटल है। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपको चाहिए सस्ते में आपको यहाँ से ईजिली परचेज आप कर सकते हो। और थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो देखोगे तो आप ना यहाँ पर थोड़ी जो बसावट है, शहरी जो बसावट थोड़ी कम होती जाएगी और पेड़ों का जो घनावट है वो थोड़ी बढ़ती जाएगी। तो चलिए ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं, आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ खास हम, हम दिखाने वाले हैं आपको आज। छोटी बहुत चीज़ें हैं जो कुछ खास है तो नहीं। ये देखिए, ये है हमारा विशाल मेगा मार्ट। ऑनलाइन से भी सस्ता माल यहाँ मिलता है। और इसी के साथ में लेवाइस का शोरूम है, प्यूमा का शोरूम है, फैब इंडिया है। बट इसी के बगल में, इसी के बिसाइड में है आपका बिजराज हॉस्पिटल। इसकी खासियत ये है कि ये है हमारा हार्ट का हॉस्पिटल। और सामने आप देखोगे डब्लू का शोरूम है, के एफ सी यहाँ पर है। और इसी के बिसाइड पे है आपका बहुत सारे इसमें मतलब जैसे देखिए यहाँ पर आपका डोमिनोज़ भी यहीं पर है। डोमिनोज़ भी आपका टेढ़ी पुलिया पे ही है, लोकेशन टेढ़ी पुलिया है आपकी। तो और थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हम पहुंच गए हैं बातों बातों में आपका टेढ़ी पुलिया में। यहाँ है आपका वॉकवे मॉल। वॉकवे मॉल के मतलब आ, कह, कहा जाए तो मतलब सन सिटी सिनेमाज है। मूवीज़ आपको एंजॉय करनी तब यहाँ पर ईजिली आकर अपनी मतलब कोई मूवी देख सकते हो। यहाँ पर इसी साथ में एक बहुत बड़ा टाइल शोरूम है जहाँ से कुमाऊँ के लिए काफ़ी अच्छी डिलीवरी होती है टाइल्स की, पत्थर की, इन सब चीज़ों की। सामने आप देखेंगे यहाँ पर रिलायंस स्मार्ट है, मतलब रिलायंस के भी काफ़ी अच्छे खासे मॉल्स यहाँ पर बस इस हाईवे में लगते हुए ही हैं।
तो और थोड़ा अगर हम अपने ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं और आगे बढ़ते हैं तो हम पहुँच गए हैं आपका hydel चौराहे पे। मतलब एक दो रोड आप पार करते हो ना तो कहीं ना कहीं नई नई लोकेशन में पहुँच जाते हो। वहाँ पहले टेढ़ी पुलिया में थे, उससे पहले भोटिया पड़ाव में, फिर hydel पहुँचे और हम अब आ गए हैं उस जगह जहाँ मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। यूँ कहूँ तो मैं ब्लॉग जो बना रहा हूँ ना, मैं क्यों बना रहा हूँ वाली बात आओ आपको दिखाता हूँ। बट उससे पहले बताना चाहूँगा कि जो इस चीज़ का जो landmark है, जो इस ब्लॉक का जो landmark है वो है आपका LIC house का बिल्डिंग। इसकी बिसाइड से जो रोड चल रही है, ये रोड है आपकी आरसीसी कंक्रीट की, दोनों तरफ नाली है। नाली के साथ साथ इस रोड का जो साइज़ है वो है पंद्रह फीट का। सामने आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये इसका landmark है, एक और छोटा landmark है। ये है आपका पाल कॉलोनाइजर के द्वारा बनाया गया एक अपार्टमेंट, पाल अपार्टमेंट भी इनको बोलते हैं। सामने बड़ी प्यारी कोठी बनी हुई है यहाँ पर। कोठी के साथ साथ आपको बताना चाहूँगा कि सामने जो आप भवन देख रहे हैं ये है GST bhavan, goods and service tax बोलते हैं जीएसटी को, तो ये उसका भवन है हमारे कुमाऊँ का। तो आगे बढ़ते बढ़ते आपको दिखाना चाहूँगा कि जहाँ हम पहुँच गए ना इस plot की लोकेशन में, आप असल में मैं आपको बताऊँ तो ये ब्लॉग मैं बना रहा हूँ आपको plot दिखाने के लिए। तो थोड़ा और आगे बढ़ता हूँ, रुकिए मैं थोड़ा और आगे आपको चल के दिखाता हूँ, क्योंकि ये रोड जो है दोनों तरफ से खुली हुई है। सामने जो ट्रैफिक आपका चल रहा है ना, ये ट्रैफिक है आपका कोल टैक्स वाली रोड का। तो सामने जहाँ से हम आए हैं वो है आपका nainital हाईवे और ये है आपका coal tax road, Haldwani coal tax road. तो ये है आपका कोल टैक्स वाली रोड। इसको हम लोग कोल टैक्स वाली रोड इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये रोड भी डायरेक्ट आपका nainital हाईवे में ही आ, मिलती है। और ये आपका पंचक्की चौराहा कह लो, उसको काफ़ी ईजिली मतलब कट आउट कर लेती है। मतलब आपको ट्रैफिक में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे शहर के अंदर ही अंदर से आप बाहर निकल जाओगे आपका लामा चौड़ा वाले एरियाज़ के लिए। तो चलिए GST bhavan सामने है और हम कंटिन्यू करते हैं अपने ब्लॉग को और ले चलता हूँ मैं आपको plot की तरफ। ये आपका बहुत ही ख़ास और बहुत ही साफ़ सुथरा एरिया है, पॉश एरिया में इसको काउंट किया जाता है। और आप खुद ही देखिए इस रोड में जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस रोड में दोनों तरफ नालियाँ हैं। नालियाँ होने के साथ साथ इसकी जो सफाई आप खुद ही देखिए, खुद ही एनालाइज करिए कि कितना साफ़ सुथरा एरिया है ये। हालांकि haldwani तो वैसे भी काफ़ी साफ़ सुथरी है, हरी भरी भी है, बट फिर भी मैं आपको जो दिखाना चाह रहा हूँ वो यही है कि जहाँ आज हम आए हैं और आपके लिए जो मैं plot लेके आया हुआ हूँ वो plot के आसपास की लोकेशन, उसकी सोसाइटी, उसकी कहते हैं जो इम्पोर्टेंस है वो क्या है और कैसी है। देखो अब मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये रहा हमारा GST bhavan, ये रहा देखिए, ये है हमारा GST bhavan. मैं थोड़ा पीछे जाके दोबारा इस ब्लॉग को कंटिन्यू कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ से आप जो देखोगे ना इसका जो व्यू है तो GST bhavan तो सामने आ ही रहा है, इसी के साथ साथ बैकग्राउंड में आपको हिल्स व्यू भी आराम से देखने को मिलेगा।
देखिए, ये फ्रंट का गेट है जहाँ से एंट्री होती है आपकी GST bhawan के लिए। GST bhawan के एंट्री होते होते सामने आप देखोगे ना, बहुत सारे पहाड़ भी आपको पीछे दिख रहे होंगे। तो आपको ले चलता हूँ उस plot की तरफ जहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। वो plot है आपका लेफ्ट हैंड साइड पे, GST bhawan के बिल्कुल अपोजिट है। ये कच्ची दीवारें जो लगी हुई हैं, ये इसकी बाउंड्री वॉल, बाउंड्री वॉल एरिया है, यही वो plot है। और इस plot के साथ साथ बताना चाहूँगा कि ये देखिए, आप ना यहाँ से सामने देखोगे ना इधर पे, ये कोलटेक्स वाली रोड यही है। इसी रोड की मैं उस समय आपसे बात कर रहा था। ये कोलटेक्स वाली रोड चली गई, वहाँ पीछे आपकी LIC वाली रोड आ गई। और अब मैं आपको ले चलता हूँ plot के अंदर। फ्रंट इसका 50 फीट का है। 50 फीट का इस plot का फ्रंट है जो कि इस कोने से शुरू होता है। यहाँ से आपको पूरा देखिए लास्ट तक का डायमेंशन देखिए इसकी। थोड़ी झाड़ियाँ हुई हैं, काफ़ी गंदगी है यहाँ पर, होता भी है, लोग कर ही देते हैं गंदगी। तो 50 का इसका फ्रंट है और 80 की इसकी गहराई है। 50 बाई 80 यानी कि टोटल ये है आपका 4000 sq feet का एरिया। सिंपली अगर कहूँ तो 4000 sq feet का जो एरिया होता है वो एक बहुत शानदार विला, एक बड़े बंगलों के लिए बहुत बेस्ट होता है। तो जो कोई भी व्यूअर हमारे फर्स्ट टाइम इस चैनल में आ रखे हैं, उनका मन है अगर अपने लिए मेन शहर के बीचों बीच में पॉश एरिया में अपने लिए कोई बंगलो बनाने के लिए कोई property सर्च कर रहे हो तो वो कहीं ना कहीं property यही है। सामने आप देख लो ना, इधर पर ढक्कन लगा हुआ है गटर का, यानी कि सीवर लाइन भी यहाँ पर प्रॉपर चलती हुई है। सीवर लाइन का भी कोई टेंशन नहीं है।
मूलभूत की सारी सुविधाएँ यहाँ पर इजीली अवेलेबल हैं। तो ये रहा वो plot जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। घूमते घूमते आज मैंने आपको चीज़ दिखा भी दी है। चलिए मैं आपको ना थोड़ा सा इसको थोड़ा और डीपली डिफाइन करता हूँ। देखिए, पहले हम आए थे आपका सामने से, यानी कि आपका nainital हाईवे से, LIC वाली बिल्डिंग से हम अंदर को आए थे। अभी मैं आपको ले चलता हूँ इसके पीछे कोलटेक्स वाली रोड पे। यहाँ पर क्या स्पेशलिटी है, देखिए अब हम आ गए हैं आपका कोलटेक्स वाली रोड पे। कोलटेक्स वाली रोड में ये है आपका hydel वाला चौराया। इस hydel चौराहे से मैं आपको ले चलता हूँ पीछे की तरफ। पीछे की तरफ यानी कि शहर के अंदर ही अंदर आप चल रहे हो, अभी भी शहर के अंदर ही हो। और सामने आप देखोगे ना, ये है वॉकवे वाली बिल्डिंग। इस वॉकवे वाली बिल्डिंग के जस्ट पीछे हम चल रहे हैं। और इस रोड में, इस रोड में यानी कि ये भी आपका लिंक रोड है एक तरह से। यहाँ पर भी आपका बहुत नामचीन और प्रसिद्ध स्कूल है, उसका नाम है आपका inspiration school. Inspiration senior secondary school, ten plus two level का स्कूल है ये भी। सेंट पॉल्स था, सेंट थेरेसा था, और इसके बाद फिर ये आपका इंस्पिरेशन है। ये रही उसकी बिल्डिंग, या यूँ कहूँ तो स्कूल की लोकेशन है। इस लोकेशन के साथ साथ ही इस रूट पर आपको बैंकेट हॉल, nainital बैंक जो कि लोकल आपका बैंक है इधर पे, कृपा संधू बैंक बैंकेट हॉल यहाँ पर आपने देखा। ये देखिए खुली खुली आबादी वाला एरिया है, हरी भरी हरियाली यहाँ पर है, साफ़ सुथरा वातावरण यहाँ पर आपको मिलेगा। और इसी के साथ बताना चाहूँगा कि जो लोकेशन मैं आपको बताई थी, दोबारा कहना चाहूँगा, landmark है उसका आपका LIC बिल्डिंग वाली आ, गली या LIC बिल्डिंग वाला लोकेशन, टेढ़ी पुलिया उसकी लोकेशन है। लोकेशन में आप देखिए ना सामने कितने हिल्स, पूरा हिल व्यू वाली property है। चार हज़ार sq ft का इसका एरिया है, पाँच हज़ार sq ft का उसका रेट है। और ये बजट अलाउ करता है या अगर आपकी पॉकेट वाकई में अलाउ करती है एक पाँच हज़ार रुपये पर sq ft के अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करने की, तो वहाँ पर आपका बड़ा प्यारा विला या कोई भी कॉमर्शियल काम उसमें आप कर सकते हो, क्योंकि वो जस्ट अपोजिट है आपके GST bhawan के। बातों बातों में हम पहुँच गए हैं आपका तिरुपति बैंकेट हॉल में। तिरुपति बैंकेट हॉल है आपका पंचक्की चौराहे में। पंचक्की चौराहे कह लीजिए या यूँ कह लीजिए इसको डम्बा डूँगा चौराहा। सामने जो रूट आपकी जा रही है राइट हैंड साइड पे, ये निकलेगी आपका जिम कॉर्बेट या फिर आपका लामा चौड़ की तरफ। और अब हम कंटिन्यू करते हैं अपने ब्लॉग को कहाँ को, मुखानी की तरफ को, क्योंकि ये जो plot है आपका दोनों एरिया से अटैच है। आगे आपका जहाँ से हम आए थे, जहाँ से हमने अपना ब्लॉग शुरू किया था, वो था आपका nainital हाईवे और ये है आपका मुखानी वाला हाईवे या मुखानी वाला बाईपास। बड़े-बड़े यहाँ पर भी मॉल या अपार्टमेंट पूरे के पूरे बन चुके हैं यहाँ पर। इसी के साथ मैं बताना चाहूँगा कि जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे है के इलेवन होटल। ये होटल के जस्ट अपोजिट में है आपका इंडियन ऑयल का पेट्रोल पंप। तो देखिए सब कुछ इसके आसपास ही है। स्कूल पास में है, हॉस्पिटल पास में है, मार्केट पास में है, यहाँ तक कि पेट्रोल पंप पास में है। तो कोई भी ऐसी सुख सुविधा से वंचित कोई भी चीज़ नहीं रहेगी, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं रह गया है कि जो मतलब नहीं है वाली बात। सब कुछ अगल और बगल में है, आस और पास में है, अड़ोस और पड़ोस में सब कुछ है। सबसे अच्छी बात यह है कि अगर कोई भी व्यक्ति उसको बनाना चाहते हैं अपने मकान या विला बनाते हैं तो उनका landmark ही हो जाएगा GST bhawan. तो वीडियो अच्छी लगे तो इसको पक्का लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू, लास्ट तक बने रहेंगे, बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you, thank you very much for watching. जय माँ haat kalika।